अवगतम? तो ये कृदंत प्रकरण कृत प्रत्यय जो हमारे सिद्धांत कौमुदी में बताए गए हैं, उस प्रकरण के जो विशेष आवश्यक सूत्र है जिसका ज्ञान होना ही चाहिए, उन चीज़ों को लेकर के और आपके परीक्षा के लिए निर्धारित जो है वो सूत्र, उन सबको लेकर के हम प्रारंभ करते हैं। अवगतम? तो आज हम कृदंत प्रत्यय को प्रारंभ कर रहे हैं, इसलिए कुछ जानकारी अपेक्षित है सूत्र को पढ़ने से पहले, इसीलिए उसको समझ लें। देखिए कि जब हम क्रिया का प्रयोग करते हैं, मूलतः शब्द को दो रूप में हम प्रयोग करते हैं। शब्द के दो रूप कहे जाते हैं मोटे तौर पर। तो एक तो शब्द का वह रूप होता है जिसका प्रयोग हम क्रिया के रूप में करते हैं। क्रिया को प्रयोग करने के लिए जिन शब्दों का प्रयोग हम करते हैं उसे विशेष नाम से जानते हैं और उसे व्याकरण में धातु कहते हैं। धातु का मतलब वह शब्द जो किसी क्रिया को बताता है। तो एक तो वह शब्द होता जो किसी क्रिया के बारे में क्रिया अर्थ को बताएगा। दूसरा जो शब्द होता है वो क्रिया से भिन्न शब्द। जितने भी क्रिया को छोड़ करके अतिरिक्त शब्द हैं, उन सारे ही शब्दों को हम व्याकरण की भाषा में प्रातिपदिक या नाम, इस नाम से जानते हैं। या तो उसे हम नाम कहते हैं या प्रातिपदिक कहते हैं। अब प्रातिपदिक जो होता है उसको फिर हम अलग-अलग रूप में समझने के लिए बोलते हैं, व्यवहार करते हैं। तो जैसे मान लीजिए कि कोई भी शब्द है, चाहे हम उपसर्ग बोले, अव्यय बोले, नाम बोले, सर्वनाम बोले, तो संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, उपसर्ग, अव्यय, ये जितने भी प्रकार के विशेष रूप से कहे जाने वाले शब्द होते हैं, उस शब्द को हम प्रातिपदिक के नाम से जानते हैं। और दूसरा जो हमारा शब्द है जो क्रिया का बोधक है, उसे हम धातु कहते हैं। अब ये जो धातु है, इसका प्रयोग हम विशेष अर्थ में, विशेष कालों में बताने के लिए निर्धारित जो प्रत्यय है उन प्रत्ययों को लगा करके उसका प्रयोग करते हैं, जिसे हम सामान्य रूप से हम तिंग प्रत्यय के द्वारा बोध करते हैं और उसे तिङन्त के नाम से जानते हैं। तो जिस क्रियावाचक शब्द का प्रयोग हमको करना होता है, उस शब्द को हम विभिन्न लकारों में प्रयोग करके विशेष अर्थ में उसको बोलते हैं। तो इस तरह से एक तो क्रियावाचक शब्द का प्रयोग लकार में करते हैं और उसकी प्रक्रिया तिङन्त प्रकरण में चलती है। इधर क्या है कि जब हम क्रिया का प्रयोग करते हैं तो उस क्रियावाचक शब्द का दूसरा एक रूप होता है। दूसरे रूप को हम क्रिया से प्रातिपदिक के रूप में परिवर्तन करते हैं। तो क्रिया से जिस शब्द को, क्रियावाचक शब्द को विशेष प्रत्यय लगा करके प्रातिपदिक शब्द की तरह, प्रातिपदिक के तरह हम नाम के तरह प्रयोग करते हैं, वह भी हमारे पास अलग से प्रयोग में आता है। तो ऐसी स्थिति में विशेष प्रत्यय लगा करके धातु को जो हम शब्द बना देते हैं, उस शब्द विशेष को हम कृदंत आदि प्रत्यय से जानते हैं। कृदंत आदि प्रत्यय के द्वारा उसका बोध करते हैं। बात समझ में आ रही बात? तो जब हम अनुवाद बनाते हैं तो उस समय में कई चीज़ों को जिस क्रिया का प्रयोग हमें लकार में नहीं ध्यान रहता है, विभिन्न अर्थों में क्रिया का प्रयोग कैसे करेंगे, तो ऐसे अर्थ में कृत प्रत्यय कुछ लगा करके हम उस क्रिया का प्रयोग कर सकते हैं। तो इस तरह से धातु से जो बनने वाले शब्द हैं प्रत्ययों के द्वारा, उन शब्दों का निर्वचन इस प्रकरण में किया जाएगा। अवगतम? तो एक तो प्रातिपदिक है जो विशुद्ध प्रातिपदिक है, हालांकि सर्वे शब्दाः धातुजाः, सभी शब्द धातु से ही बने होते हैं, लेकिन फिर भी धातु से विशेष अर्थ को बताने के लिए विशेष प्रातिपदिक के द्वारा उसका अर्थ बोध करने के लिए जो प्रयोग विशेष होता है उसका निर्धारण कृत आदि प्रत्ययों के द्वारा होता है। अवगतम? तो उस विशेष धातु से बने हुए शब्द के बारे में ही हम आज पढ़ना प्रारंभ कर रहे हैं। अवगतम? तो ध्यान दो कि संस्कृत में कोई भी शब्द होता है तो उसमें दो स्थिति होती है अलग अलग, उसको हम निर्वचन करते हैं तो दो तरीके से बोलते हैं। तो एक तो होता है जिसे हम प्रकृति कहते हैं। प्रकृति माने पहले से जो चीज़ें कहेंगे प्रकृति, और उस प्रकृति से विशेष अर्थ को बताने के लिए जिसका विधान करेंगे उसे हम प्रत्यय कहते हैं। इसीलिए प्रत्यय का मतलब हुआ किसी भी शब्द से विशेष अर्थ को बोध कराने के लिए प्रकृति के साथ में जिसका प्रयोग होता है उसे हम प्रत्यय कहते हैं। इसीलिए जब हम सामान्य रूप से पढ़ते हैं तो कहते हैं प्रतीयते विधीयते इति प्रत्ययः, अर्थात अर्थ विशेष को बताने के लिए जिसका विधान किया जाए उसे हम प्रत्यय कहते हैं। और यह जो प्रत्यय होगा कहाँ होगा, तो उसके लिए कहता है परश्च, पर में होगा। तो प्रत्यय होता है अर्थ विशेष को बताने के लिए। किस अर्थ विशेष को बताने के लिए? प्रकृति के विशेष अर्थ को बताने के लिए। तो वह शब्द जिससे हम प्रत्यय करेंगे उसे प्रकृति कहेंगे, और उस प्रकृति से जिस अर्थ विशेष को बताने के लिए जो चीज़ लगाएंगे उसे प्रत्यय कहेंगे। उदाहरण के तौर पर फिर चर्चा अपन करेंगे। हम बोलते हैं कि क्री धातु का अर्थ है करना, अब करना इस क्रिया अर्थ को बताने वाला जो धातु है, उस धातु से ही करने वाला ये अर्थ हमको बताना है। तो इस अर्थ विशेष को बताने के लिए हम चर्चा करेंगे कि देखो कि क्री धातु जो है उससे हम णवुल प्रत्यय करते हैं। णवुल प्रत्यय का ये परिवर्तन होकर के अकशेष बचेगा और ये जुड़ गया तो क्री से अक लग करके और प्रक्रिया से उसमें परिवर्तन करके कारक बन गया। तो अब यह जो कारक है इसमें कर्ता अर्थ आ गया करने वाला। तो यह करने वाला अर्थ आ गया। तो धातु था क्री करना, लेकिन करने वाला इस अर्थ विशेष को बताने के लिए हमने णवुल का विधान कर दिया, इसीलिए णवुल क्या है? प्रत्यय। अवगतम? तो इस तरह धातु विशेष से विशेष अर्थ को बताने के लिए जिन प्रत्ययों का प्रयोग किया जाएगा उस प्रत्यय विशेष को जिस प्रकरण विशेष के नाम से या जो भी प्रत्यय कहते हैं उसे हम कृत प्रत्यय आदि के द्वारा जानते हैं और उसे जिस प्रकरण में रखा गया है उस प्रकरण विशेष का नाम है कृदंत प्रकरणम। अवगतम? तो ये प्रकरण कौन सा है? कृदंत। तो कृत है अंत में जिसके, तो कृत क्या चीज है? प्रत्यय। अब कृत किस अर्थ में होगा ये हम चर्चा करेंगे, लेकिन कृत प्रत्यय जिसके अंत में है उस शब्द विशेष को हम कृदंत कहेंगे। तो वह शब्द कैसे बनेगा इसके बारे में जो विचार करेंगे, इसके बारे में जो हम विचार जिस प्रकरण में है उस प्रकरण विशेष को हम कृदंत प्रकरण कहेंगे। अवगतम? अब यह जो कृदंत प्रकरण है तो इस प्रकरण में धातु के प्रयोग को विशेष प्रत्यय के द्वारा हम बताते हैं। इसीलिए कोई भी नया काम हम जब करते हैं तो वह नया काम किससे हो इसको बताने के लिए हमारे व्याकरण की एक परंपरा है कि पहले हम उस विशेष का अधिकार चलाते हैं कि जो भी काम होगा वो इससे होगा। अवगतम? तो इस स्थिति में इस प्रकरण को प्रारंभ करेंगे। ये जो कृत आदि प्रत्यय है, ये कृत आदि प्रत्यय किससे हो, इसको बताने के लिए सबसे पहला जो सूत्र है वह सूत्र है धातोः। तो कुछ सामान्य चीज़ें हैं जो आपको पहले समझ लेना चाहिए ताकि आगे समझने में कतई दिक्कत न हो। बात समझ में आ रही बात? तो धातोः ये एक सूत्र आया और ये सूत्र आकर के कहा कि देख भैया, अब जो भी काम आप आगे करना, जिस चीज़ का भी विधान करना, वो विधान धातु से ही करना। तो अब हम जो भी प्रत्यय पढ़ेंगे वो धातु से ही पढ़ेंगे और विशेष अर्थ में पढ़ेंगे। अवगतम? तो जैसे मान लीजिए अभी हमने कहा कि कृत प्रत्यय पढ़ने जा रहे हैं। कृत प्रत्यय जिस शब्द के अंत में होगा उस शब्द को हम कृदंत शब्द कहेंगे। तो कृत प्रत्यय किसी विशेष अर्थ में होगा, तो हम आगे चल के चर्चा करेंगे कि उस विशेष अर्थ क्या है। तो वहाँ कहेगा सूत्र आकर के कि कर्तरी कृत, कर्ता अर्थ को बताने के लिए कृत प्रत्यय का प्रयोग होगा। माने किसी भी क्रिया को करने वाला, इस अर्थ में जब हम प्रयोग करना चाहेंगे तो उस अर्थ में जो प्रत्यय होगा उस प्रत्यय विशेष को हम कृत प्रत्यय कहेंगे। कर्ता अर्थ में होने वाला जो प्रत्यय, कर्ता अर्थ विशेष को बताने वाला जो प्रत्यय, उस प्रत्यय को हम कृत प्रत्यय कहेंगे। अवगतम? तो अब ये कृत प्रत्यय किससे हो, ये जिज्ञासा हुई। तो उसके लिए कहा कि ये कृत प्रत्यय धातु से हो, धातु से होगा। अब ये अभी हम इतना समझ लें कि धातु से प्रत्यय पढ़ेंगे। अब ये जो कृत प्रत्यय है ये एक सामान्य नाम है। तो सामान्य नाम होने के कारण इस कृत प्रत्यय को अच्छी तरह से समझने के लिए इसको प्रत्यय के आधार पर, कार्य के आधार पर अलग-अलग रूपों में बांटा गया है। बात समझ में आ रही बात? तो उस कृत प्रत्यय में कुछ ऐसे प्रत्यय हैं जिसका विशेष नाम रखा गया है, और वो विशेष नाम क्या है? कृत्य प्रत्यय। ध्यान देना, अभी क्या कह रहा हूं और पहले क्या कहा कि कृत प्रत्यय एक सामान्य नाम है। इस सामान्य विशेष कुछ प्रत्यय है जिसको विशेष नाम से हम जानेंगे, और वो विशेष नाम क्या है? तो कृत्य प्रत्यय। कृत्य संज्ञा एक होती है कृत प्रत्ययों में से कुछ प्रत्ययों की। तो वह कृत्य प्रत्यय प्रधान रूप से कहाँ करें, कृत प्रत्यय कहाँ करें? तो इस तरह से विशेष नाम वाला जो कृत्य संज्ञक प्रत्यय है वह चूंकि कम है, समझ में आ रही बात की नहीं, और वह एक विशेष नियम है। तो विशेष नियम को यदि पहले समझ लिया जाए तो उसको छोड़ करके बाकी सामान्य के क्षेत्र में आ जाएगा, तो वो अपने आप समझ में आ जाएगा। अवगतम? इसीलिए इस कृदंत प्रकरण को प्रारंभ करने के पहले उस कृदंत का जो विशेष नाम वाला प्रत्यय है कृत्य प्रत्यय, उस कृत्य प्रत्यय का विधान पहले करने जा रहे हैं। इसीलिए इस कृदंत प्रत्यय में जो विशेष कृत्य नाम का प्रत्यय, उस प्रत्यय का विधान पहले करना है हमको। इसीलिए इस कृदंत प्रत्यय में भी इस प्रकरण विशेष का नाम कृत्य प्रकरण है। तो इसीलिए इसको हम कहते हैं कृदंते कृत्य प्रत्ययः। माने कृदंत में भी जो कृत्य इस विशेष नाम से होने वाला जो प्रत्यय है उस प्रत्यय विशेष को कृत्य प्रत्यय कहेंगे। इसीलिए कृदंत प्रकरण के प्रारंभ में जो विशेष प्रकरण रखा गया है उसे कृदंते कृत्य प्रकरण कहते हैं। तो हम पहले कृदंते कृत्य प्रकरण में जो विशेष नियम है उसको पढ़ेंगे। क्यों? कि यह उस कृदंत प्रत्यय से भी, कृत प्रत्यय से भी ज़्यादा उपयोगी है और इसी का प्रयोग हम ज़्यादा अनुवाद में करते हैं। जब छात्रों को लकार में शब्द का प्रयोग नहीं बनाना आता है क्रिया का, तो उसका प्रयोग हम प्रत्यय लगा करके कर लेते हैं, जिसमें आपका तव्य तव्यत अनियर आदि प्रत्यय, यत आदि प्रत्यय विशेष जो परीक्षा में प्रष्टव्य होता है वो पूछा जाता है। तो ये जो ये सारे जो प्रसिद्ध जो प्रत्यय है, इन प्रत्ययों की विशेष संज्ञा है कृदंत में ही कृत्य संज्ञा। इसीलिए कृत्य संज्ञक जो प्रत्यय है उस कृत्य संज्ञक प्रत्यय की चर्चा हम करेंगे। तो चाहे कृत्य प्रत्यय हो चाहे कृत प्रत्यय हो, दोनों ही प्रत्यय चूंकि धातु से होना है, इसीलिए सबसे पहले इस प्रकरण में अधिकार सूत्र के द्वारा धातु धातो हो इसको ला करके समझा रहे हैं कि चाहे आप कृत्य प्रत्यय पढ़ो चाहे आप कृत प्रत्यय पढ़ो, जो भी प्रत्यय करोगे वो प्रत्यय धातु से ही करना। अवगतम? तो इसीलिए उसकी चर्चा अभी आएगी, लेकिन चूंकि अपन कृदंत में जिस प्रार विषय को प्रारंभ कर रहे हैं वह विषय कृत्य संज्ञक प्रत्यय को लेकर के है, इसीलिए इस प्रकरण विशेष का नाम है कृदंते कृत्य प्रकरणम। अवगतम? अर्थात कृदंत में ही कृत्य नाम का विशेष जो प्रत्यय है उस प्रत्यय की चर्चा करेंगे। अवगतम? अब इस कृत्य प्रत्यय का प्रयोग कब करेंगे, किस अर्थ में करेंगे, कैसे करेंगे, ये सारी चर्चा हम अब क्रमिक प्रारंभ कर रहे हैं। तो अभी हमने आपको बताया कि ये सारे प्रत्यय होंगे से होंगे, इसीलिए इसको बताने के लिए पहला सूत्र उप क्या रखा, धातो, और कहा कि ये भैया अधिकार सूत्र है। और अधिकार किसको कहते हैं कि जो सूत्र अपने अर्थ को अपने से बाद वाले सूत्र में लेकर के जाता है और विधि सूत्र में अपने अर्थ को डाल करके और अपने अनुरूप विधि सूत्र के अर्थ को पूरा करता है, उसे कहते हैं अधिकार सूत्र। माने स्व अर्थ को विधि आदि सूत्रों में जो डाल करके दे करके अपने अधीन करके विधि सूत्र के अर्थ को पूरा करता है उसे कहते हैं अधिकार सूत्र। उसको अपने लिए कोई जरूरत नहीं होती है। तो इसीलिए स्ववाक्यार्थ बोध शून्यत्वे सति स्वेतर वाक्यार्थ बोधकत्वम अधिकारत्वम, जिसको अपने अर्थ की अपने लिए कोई जरूरत नहीं है, लेकिन अपने से बाद वाले को अधिकृत कर देगा कि अब जो भी अर्थ करोगे, जो भी काम करोगे, वो मेरे से ही करना। इसी को हम दूसरी भाषा में कहते हैं उत्तरोत्तर गमनम अधिकारः। जो जिसका अर्थ बाद वाले सूत्र में क्रमिक चलता रह जाए उस सूत्र विशेष का नाम अधिकार सूत्र है। अवगतम? अब ये ध्यान दीजिए कि इस प्रकरण को प्रारंभ यहाँ क्यों किया गया। थोड़ा सा इसलिए कुछ बता देता हूँ कि ताकि आगे समझने में कतई भी कठिनाई ना हो, विषय का स्वरूप पहले पूर्व अच्छी तरह से हो जाए, इसलिए तो ध्यान देना कि क्या है कि एक सूत्र आता है कृदतिंग। कृदतिंग यह जो सूत्र है वह सूत्र कहता है कि तिंग से भिन्न जो प्रत्यय होता है उस प्रत्यय को कृत प्रत्यय कहते हैं। तिंग से भिन्न जो प्रत्यय है, क्योंकि धातु से प्रत्यय होगा तो धातु से दो तरीके के प्रत्यय होते हैं, एक तिंग प्रत्यय तिप्ता जी लगा करके जो हम प्रयोग करते हैं, और एक कृत प्रत्यय है। तो एक सूत्र जो कहता है कृदतिंग, माने तिंग से जो भिन्न है उस प्रत्यय की कृत संज्ञा होती है, उसको हम कृत कहेंगे। इसका मतलब तिंग से भिन्न प्रत्यय की हम करेंगे कृत संज्ञा। तो यह भिन्न जो है तिंग से भिन्न, तो पहले तिंग को जानना जरूरी था। तिंग क्या है, इसका प्रयोग क्या है, इसीलिए तिंग प्रत्यय का निर्वचन इससे पहले प्रकरण में कर दिया गया है। तो तिंग के प्रकरण के तिंग प्रत्ययों के अर्थ निर्धारण करने के बाद उससे जो भिन्न प्रत्यय बचा कृत प्रत्यय, उसका निरूपण करना हो गया। इसीलिए पहले तिंग प्रत्यय का निर्वचन हुआ, क्योंकि अपवाद शास्त्र का ज्ञान पहले होना जरूरी होता है। तो तिंग से भिन्न को कृत कहते हैं, इस अर्थ में जब तक तिंग नहीं समझेंगे तब तक कृत का ज्ञान नहीं होगा। इसीलिए तिंग क्या है, वो किस अर्थ में होता है, इस बात की जानकारी भट्टोजी दीक्षित ने हमको पहले आधे पूर्व में हमें तिंग प्रकरण में कह दिया गया। अवगतम? अब उसके बाद जो कृत प्रत्यय हुआ जो तिंग से भिन्न प्रत्यय है और धातु से ही होने वाला है, तो धातु से होने वाले एक प्रत्यय का निरूपण करके और धातु से होने वाला जो दूसरा प्रत्यय है कृत प्रत्यय, उसका निरूपण प्रारंभ कर रहे हैं। इसीलिए धातु हो इसका अधिकार किए। अब यहाँ एक बात जरूर ये बात आती है कि जब हम धातु वाले प्रकरण में पढ़ते हैं तो एक सूत्र आता है, धातो रेकाचो हलादेहे क्रिया समभिव्याहारे यंग। माने यंग प्रत्यय करते हैं क्रिया के बार बार आवृत्ति होने पर, आवृत्ति क्रिया को बार बार करने अर्थ में धातु से यंग प्रत्यय करके हम प्रयोग बनाते हैं लकार में, बोभूयते इत्यादि प्रयोग बनता है। तो ये जो धातु है, तो धातु रेकाचो क्रिया समभिव्याहारे यंग, इस सूत्र में धातु पहले से पढ़ा गया था, पढ़ा गया है। तो किसी का ये कहना है कि यहाँ से, यहाँ अलग से धातु के अधिकार करने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि धातु से ही तो आप काम करेंगे। और धातु रेकाचो हलादे है क्रिया समव्यवहारे यंग, इस सूत्र में धातु पहले से पढ़ा है, तो उस धातु की अनुवृत्ति यहाँ हो जाती है अपने आप। तो यहाँ भी जो हम प्रत्यय पढ़ेंगे तो धातु से ही प्रत्यय पढ़ेंगे, धातु की अनुवृत्ति हो ही जाती, तो अलग से इस धातु की संज्ञा अधिकार हम क्यों कर रहे हैं? तो कहते हैं कि विशेष बात है, अंतर है। अब जिसमें ज़्यादा नहीं जाना चाहूँगा, कहीं आप लोग डर के मारे छोड़ न दो, क्योंकि प्रकरण में तो आप लोग पढ़े तप तबियत प्रत्यय होता है, उससे तब्य बचता है, प्रत्यय में लग गया तबियत बन गया, भवितव्यम बन गया, कर्तव्यम बन गया, इति सिद्धम। जो ही कोई शास्त्र की चर्चा होती है कि आप लोग मैदान छोड़ने लगते हो, तो इसी दृष्टि से कई बार डर भी लगता रहता है कि विशेष कुछ बताएं या न बताएं, लेकिन कुछ चीज़ें आवश्यक है, इसीलिए बताना जरूरी होता है और उस समझना भी चाहिए। अवगतम? तो इसलिए मैं ये कहा कि यहाँ पर मैं धातु अलग से सूत्र बताया और अलग से सूत्र बता करके कहते हैं कि धातु के अधिकार में होगा। तो कहा धातु के अधिकार में जो ये काम बता रहे हैं, तो इससे पहले तो एक सूत्र है ही धातु, तो धातु वाला जब सूत्र है ही धातु रेकाचो हलादे क्रिया संव्यवहारे यंग, तो उसी सूत्र से धातु की अनुवृत्ति आ जाती, तो धातु से अनुवृत्ति आ जाती तो उससे ही धातु ग्रहण हो जाता, उसी से प्रत्यय कर लेते, अलग से धातु ग्रहण क्यों किए? तो कहा कि विशेष बात है। विशेष बात यह है कि यदि हम धातु रेकाचो क्रिया संव्यवहारे यंग इस सूत्र से धातु की अनुवृत्ति करके करते और यहाँ धातु नहीं करते, तो एक दिक्कत आ जाती कि एक दिक्कत आ जाती कि आर्धधातुक संज्ञा करने वाला सूत्र है आर्धधातुकम शेषः। वो सूत्र क्या करता है, तिंग और सित से भिन्न की आर्धधातुक संज्ञा करता है। तिंग सिद्धभ्यो भिन्न एतत् आर्धधातुक संज्ञम स्यात्। तिंग और सित प्रत्यय से भिन्न प्रत्यय की आर्धधातुक संज्ञा होती है। अब ध्यान रखना प्रश्न में क्या कर रहा हूं और समाधान क्या कर रहा हूं। प्रश्न क्या कहा मैं कि पूर्व धातु रेखाचो इत्यादि सूत्र में धातु पहले से पढ़ा गया है, उस धातु की अनुवृत्ति यहाँ पहले से ही हो जाएगी। क्यों हो जाएगी, ध्यान रखना। धातु रेखाचो ये जो सूत्र है, इस सूत्र है तीसरे अध्याय के पहले, तीसरे अध्याय के पहले पाद का बाईसवां सूत्र है, अर्थात पहले का सूत्र है। और आगे जो प्रकरण अभी हम धातु सूत्र पढ़ रहे हैं वो तीसरे अध्याय के पहले खंड का इक्यानवे नंबर का सूत्र है। तो इससे पूर्व में वो सूत्र पढ़ा ही है, तो यहाँ अलग से धातु हम नहीं पढ़ेंगे तो भी इसकी अनुवृत्ति यहाँ आ ही रही है, आ ही रही है, तो उसको लिए अलग से धातु ग्रहण करना भी करते तब भी चल जाता। ये था प्रश्न। तो फिर आपने अलग से धातु का यहाँ विशेष अधिकार क्यों कर रहे हैं? तो उसके लिए जवाब दे रहे हैं कि समस्या ये है कि एक सूत्र है आर्धातुकम शेषः, और आर्धातुकम शेषः जो है वो सूत्र क्या कहता है कि तिंग और सित से भिन्न जो प्रत्यय होता है उसकी आर्धातुक संज्ञा होती है। अवगतम? अब ये जो तिंग और सित से भिन्न जो धातु है, समझेंगे ना, उस धातु से जो प्रत्यय होगा उस धातु से सभी प्रत्यय की क्या हो जाएगी, आर्धातुक संज्ञा। तो अब ऐसी स्थिति में देखो प्रयोग बनता है एक लूभ्याम, लूभ्याम पूभ्याम इत्यादि लू धातु से शब्द बना करके भ्याम प्रत्यय करके हम लूभ्याम प्रयोग बनाते हैं। तो यहाँ धातु क्या है, लू, और उससे प्रत्यय करते हैं तृतीया के द्विवचन में भ्याम, तो लू और भ्याम है। अब यहाँ देखो सामान्य रूप से धातु कौन हो गया, लू, उसके बाद में प्रत्यय कौन हो गया, भ्याम। अब यह भ्याम जो है तिंग और सित प्रत्यय से भिन्न है, न तो तिंग है और न यहाँ सकार की संज्ञा हुई है, तो तिंग सित से भिन्न हो गया। ऐसी स्थिति में तिंग सित से भिन्न हो जाने के कारण, धातु से विहित हो जाने के कारण भ्याम की क्या होने लग जाएगी, आर्धातुक संज्ञा संज्ञा होने लग जाएगी। तो लू के बाद में भ्याम है, ऐसी स्थिति में क्या होगा कि सार्वधातुकार धातुक हो इत्यादि सूत्र से लू के ऊ को गुण होने लग जाएगा, क्योंकि आर्धातुक पर में हो गया भ्याम, आर्धातुक संज्ञक प्रत्यय हो गया भ्याम, उससे पूर्व में इगंत अंक कौन हो गया लू में ऊ, उसको गुण होने लग जाएगा, तो ये लूभ्याम प्रयोग नहीं बनेगा। इसी तरह से कहीं आर्धातुक निमित्तक जो बलादि इट का आगम होता है वो इट का आगम होने लग जाएगा।
तो ऐसी स्थिति में कहा कि देखो उस सूत्र में जो धातु कहा गया है और वहां जो तत्तद प्रत्यय है, उन प्रत्ययों के द्वारा जो तिंग सित से भिन्न आदि की सामान्य रूप से जो आर्धातुक संज्ञा होती है, वह प्रत्यय, वह सारे कार्य तभी होंगे जब धातु मात्र से प्रत्यय का विधान होगा। अवगतम? तो यहां पर मैं विशेष धातु इस सूत्र के विधान करने से कहा कि देखिए कि इस धातु से जो तव्य तव्यत आदि प्रत्यय जैसे हम विधान कर रहे हैं, इसी तरह से साक्षात यदि धातु से तव्यत तव्यत आदि प्रत्यय के रूप में जहाँ विधान होगा वहीं पर में आर्धातुक संज्ञा होगी, अन्य जगह आर्धातुक संज्ञा नहीं होगी। अवगतम? तो पुनः इस सूत्र में धातु ग्रहण के द्वारा कहा कि इस धातु से विहित जो प्रत्यय है उसी प्रत्यय से ही होगी। अब देखो भ्याम जो है वो भ्याम मूल रूप से धातु से विहित प्रत्यय नहीं है, वो तो हम नाम प्रातिपदिक से करते हैं। तो यदि हम धातु ग्रहण नहीं करते पुनर्विधान, तो ये अर्थ नहीं होता कि धातु मात्र से जो विहित प्रत्यय उसी प्रत्यय की आर्धातुक संज्ञा होगी, तो ऐसी स्थिति में लूभ्याम इत्यादि में भी आर्धातुक निमित्तक काम होने लग जाता। अब ये विशेष धातु ग्रहण करने से विशेष अर्थ हो गया कि नहीं नहीं, धातु को उद्देश्य करके जहाँ कोई प्रत्यय का विधान करोगे वहीं पर में आर्धातुक संज्ञा होगी तिंग से भिन्न होने, भिन्न होने पर, वो कौन, तब्यत आदि इत्यादि। तो ये सब कुछ विशेष बातें थी, इसीलिए धातु के अधिकार, धातु के का अर्थ अनुवृत्ति से आने पर भी पुनः धातु का ग्रहण करना आवश्यक हो गया। चलिए कोई बात नहीं। अब यहाँ जो धातु का आवश्यक हो गया तो ये कहा कि भाई ये अधिकार सूत्र है, तो अधिकार है तो कहाँ तक अधिकार जाएगा इसका, तो कहा कि देखो आ तृतीय समाप्ति है अधिकारो, ये तीसरे अध्याय के पहले अध्याय का पहले पाद का इक्यानवे नंबर का सूत्र है। तो इस अध्याय की समाप्ति तक, अर्थात ये अध्याय जहाँ तक पूर्ण होगा उस अध्याय तक इसका अधिकार जाएगा। तो उस अध्याय, इस अध्याय के समाप्ति तक जितने भी आपके सूत्र, जितने भी प्रत्यय का विधान होगा वो सारा का सारा प्रत्यय का विधान धातु से ही होगा। अब जब धातु से होगा तो ध्यान में रखिएगा कि ये एक तो तिंग से भिन्न प्रत्यय है, और यहाँ हमने आपको बता दिया है तत्रोपदम सप्तमी स्तंभ एक सूत्र पढ़ाया था कि वह प्रत्यय जो है उपपद संज्ञा करेगा, तो ऐसे जो कृत प्रत्यय होंगे उसकी उपपद संज्ञा भी करेंगे हम, और उपपद संज्ञा करके आगे हम उसका प्रयोग भी बनाएंगे कुंभकार इत्यादि स्थल में।
इसीलिए इस सूत्र की चर्चा करता हुआ बीच में निर्देश मात्र दे दिया कि तत्रोपदम सप्तमीस्थम और कृदतिंग, अर्थात उपपद संज्ञा भी यहाँ करेंगे हम, और ये जो प्रत्यय है वो तिंग से भिन्न प्रत्यय है, इसीलिए ये सारे प्रत्यय कृत संज्ञक प्रत्यय है। अब यहाँ ध्यान रखिए जो विशेष प्रारंभ हो रहा है। अब ये जो प्रकरण प्रारंभ हो रहा है उसमें कोई भी प्रकरण हम जब पढ़ेंगे तो वहाँ दो तरह के नियम लागू होते हैं। एक सामान्य नियम लागू होता होता है और एक विशेष नियम होता है। तो सामान्य नियम को व्याकरण में हम उत्सर्ग नियम कहते हैं। उस सामान्य नियम को बताने वाला जो नियम होता है उसको उत्सर्ग शास्त्र कहते हैं, और विशेष जो नियम होता है वो अपवाद शास्त्र कहलाता है। ध्यान में आ रही बात? एक होता है नियम उत्सर्ग नियम माने सामान्य नियम, और एक होता है अपवाद नियम। तो अपवाद नियम जो होता है वो हमेशा बलवान होता है और सामान्य नियम को रोक देता है। तो जहाँ सामान्य नियम से कोई प्रत्यय प्राप्त होगा वहाँ अपवाद नियम यदि रहेगा कोई तो उस अपवाद नियम से सामान्य नियम का बाध हो जाएगा। ये सामान्य नियम है। लेकिन इस प्रकरण में हम विशेष स्थल में जो अपवाद नियम है जिससे सामान्य नियम का नित्य बाध होना चाहिए, अर्थात सामान्य नियम कभी नहीं लगना चाहिए, उस सामान्य नियम को भी हम लगाएंगे, उसका भी प्रयोग करेंगे। अर्थात उस अपवाद शास्त्र के द्वारा सामान्य नियम का बाध विकल्प से होगा। अवगतम? तो सामान्य हमारा सिद्धांत क्या है कि अपवाद शास्त्र जो होता है वो बलवान होता है। प्रकल्प चापवाद विषयम ततः उत्सर्ग अभिनिविशते, क्योंकि अपवाद विषय को छोड़ करके ही उत्सर्ग विषय प्रवृत्त होता है। तो अपवाद नियम विशेष विधि है, और विशेष विधि में जो पूर्व पर नित्यंतरंगापवादा नाम हमारे शास्त्र की प्रक्रिया में कौन बलवान है, इसमें अपवाद शास्त्र को सबसे बलवान माना गया है। तो जहाँ कहीं भी अपवाद शास्त्र होगा वो सामान्य नियम को बाधेगा, ये सीधा सीधा नियम है। लेकिन इस प्रकरण में हम अपवाद शास्त्र के बलवान होने पर भी उस अपवाद शास्त्र से जो सामान्य शास्त्र का नित्य बाध होना चाहिए था वो न करके अपवाद शास्त्र को विकल्प से हम प्रयोग करेंगे। अर्थात एक पक्ष में सामान्य नियम भी लगेगा, एक पक्ष में अपवाद नियम भी लगेगा। तो ये जो एक विशेष बात होगी इस प्रकरण में, इस बात को बताने के लिए सबसे पहले, ताकि प्रत्यय पढ़ते समय दिक्कत न हो, इसलिए इस बात को बताने के लिए सबसे पहले वही नियम, वही सूत्र हमारे सामने में रख करके पहले हमें सावधान कर रहे हैं कि देखो भैया, इस प्रकरण में अपवाद नियम से जो नित्यवाद होगा वो नित्यवाद नहीं होकर के विकल्प से होगा। तो उसी को बताने के लिए सूत्र दिया, वा स्वरूपो अस्त्रियाम, वा स्वरूपो अस्त्रियाम, ये पहला सूत्र है और इस सूत्र को समझना बहुत जरूरी है, इसीलिए ध्यान रखना। तो इसमें कहा कि ये सूत्र क्या है, परिभाषा सूत्र है। ये क्या है, परिभाषा सूत्र है। अब ये परिभाषा क्या चीज़ है ये भी हम कई बार बता चुके हैं कि जो सूत्र विधि सूत्र के अर्थ को पूरा करता है, अनियम स्थल में भी नियम करता है, उस अनियम को नियम बनाने वाला जो सूत्र होता है, नियम होता है, उसे परिभाषा कहते हैं। तो यह सूत्र परिभाषा सूत्र है और आगे जो सूत्र आएगा उसमें कहेगा कि भैया आप अपवाद हो तो विकल्प से काम करना, आप सामान्य हो तो आपके पास भी विकल्प से प्रवृत्ति होगी शास्त्र की। तो अभी हमने आपको कहा कि हम किसके अधिकार में पढ़ रहे हैं, धातु के अधिकार में प्रत्यय को पढ़ रहे हैं। तो धातु के अधिकार में जो पढ़ा जाने वाला जो यह प्रत्यय है, इस प्रत्यय में जो प्रत्यय आपके दो रूपों में दिखाई देंगे, एक प्रत्यय जो समान रूप वाला प्रत्यय है, इसको थोड़ा सा पहले समझ लीजिए। कुछ प्रत्यय ऐसे होंगे जिसका रूप एक जैसा होता है। जैसे मान लीजिए हम अण प्रत्यय करेंगे तो अण प्रत्यय का भी शेष बचेगा अ, और हम क प्रत्यय कहीं करेंगे तो क प्रत्यय का भी शेष क्या बचेगा, अ। तो दोनों प्रत्यय का शेष अ बचा, इसीलिए ये दोनों प्रत्यय समान रूप वाला प्रत्यय कहलाएगा। ध्यान में आ रही बात कि एक प्रत्यय होता, कुछ प्रत्यय ऐसे होते हैं जिन प्रत्ययों में समान रूप शेष बचता है। जैसे हमने कहा अण प्रत्यय, तो अण प्रत्यय का भी शेष क्या बचेगा, अ, और क प्रत्यय कहीं करेंगे तो उसका भी शेष क्या बचेगा, अ। तो ये दोनों अण और क प्रत्यय समान रूप वाले प्रत्यय कहलाएंगे। कुछ प्रत्यय ऐसे हैं जिन प्रत्ययों के रूप समान नहीं होते हैं, कुछ प्रत्ययों के रूप समान नहीं होते हैं। जैसे मान लीजिए कि हमने कहा कि आपको तबीयत प्रत्यय आपने किया, बात समझ में आ रहा है? तो एक प्रत्यय आपका तब्यत प्रत्यय हो गया, तो तब्यत प्रत्यय का शेष क्या बचा आपको? त, तव्य बच गया, एक एक रूप क्या बन गया? तव्य बचा। अब इस तब्यत प्रत्यय का जो अनुबंध लोप होकर के आपने त बचाया है, तव्य बचाया है, अब ये स्वरूप हमको प्रयोग में भी दिखाई देगा। लेकिन यदि इसी तव्य के अर्थ में इसी चीज को बताने के लिए हम कहेंगे कि भाई क प्रत्यय होता है, तो क प्रत्यय का शेष क्या बच गया? अ। अब अ और तब्यत ये दोनों का स्वरूप भेद हो गया, तो ये दोनों शब्द, दोनों प्रत्यय असरूप प्रत्यय कहलाएंगे। अवगतम? तो इस सूत्र के द्वारा ये कह रहे हैं वा अलग से कीजिए, असरूपः अस्त्रियाम। असरूपः माने समानम रूपम नास्ति यस्य स असरूपः प्रत्ययः, अर्थात ऐसा प्रत्यय जिस प्रत्यय का समान रूप न हो, ऐसा जो प्रत्यय होगा उसे हम असरूप प्रत्यय कहेंगे। समझेंगे ना? अब यह असरूप प्रत्यय क्या करेगा? तो कह रहा है वा विकल्प से करेगा। तो ध्यान दीजिए, इस सूत्र में दो चीजें आई, एक तो हो गया वा जिसका अर्थ हो गया विकल्प से, और एक शब्द आया जिसका अर्थ क्या हुआ? असरूप, समान रूप नहीं है जिसका, ऐसा अर्थ आया। अवगतम? तो समान रूप नहीं होगा जिस प्रत्यय का, वो विकल्प से, ये दोनों इस सूत्र के शब्द से अभी प्राप्त है। तीसरा इस सूत्र में क्या दे दिया? अस्त्रियाम। तो अस्त्रियाम का मतलब क्या है कि स्त्री शब्द के सप्तमी के एक विषय एक वचन में जब प्रयोग करेंगे तो क्या बनेगा? स्त्रियाम। और स्त्रियाम में विषय अर्थ में सप्तमी है, तो विषय अर्थ में सप्तमी होगा तो स्त्रियाम का अर्थ क्या हुआ? स्त्री विषय में, स्त्री अर्थ में, और उसमें अ लगा देंगे तो अर्थ क्या हो गया? अस्त्रियाम, माने स्त्री अर्थ को छोड़ करके, स्त्री प्रत्यय को छोड़ करके। तो अब ये सूत्र में तीन जो पद हुआ, इस तीनों पद के आधार पर अस्त्रियाम का अर्थ निकला कि स्त्री अर्थ में जो प्रत्यय होगा उसको छोड़ करके, अर्थात स्त्रीत्व के अधिकार में जो प्रत्यय होगा उस प्रत्यय को छोड़कर जो असरूप प्रत्यय होगा उस असरूप प्रत्यय वालों में वा माने विकल्प से होगा। तो अब विकल्प से क्या होगा समझेंगे ना? तो इन सारी चीजों को पूरा करने के लिए सूत्र के वृत्ति में लिखते हैं कि यह कौन, किसका अधिकार चल रहा है भैया? धातु का। तो कहते हैं अस्मिन धात्वाधिकारे, इस धातु के अधिकार में जो प्रत्यय आपको पढ़ाएंगे, तो हमने असरूप प्रत्यय किया तो हो गया असूप असरूप प्रत्यय। और वो किसका बाधक होता है, तो कौन बाध करता है शास्त्र का? अपवाद वाला। तो असरूप से हम पकड़ेंगे किसको? असरूप में अपवाद प्रत्यय। तो असमान रूप वाला जो अप, अपवाद प्रत्यय होगा वह अपवाद प्रत्यय वा विकल्प से होगा। तो अब अपवाद जब आ गया तो अपवाद के अतिरिक्त शास्त्र कौन बच गया? उत्सर्ग। तो वह अपवाद शास्त्र जो बाधक होगा किसका बाधक होगा? उत्सर्ग का। तो इसीलिए अब इसका अर्थ क्या हो जाएगा कि वह अपवाद शास्त्र उत्सर्ग होगा विकल्प से। तो इस धातु के अधिकार में असरूप वाला जो प्रत्यय अपवाद प्रत्यय, वो अपवाद प्रत्यय उत्सर्ग शास्त्र का अर्थात सामान्य प्रत्यय का विकल्प से बाध करेगा। अवगतम? बाधक होगा विकल्प से। कब होगा? और स्त्रियाम बिना। तो कहते हैं ध्यान में रख करके स्त्री के अधिकार में जो प्रत्यय कहा गया उस प्रत्यय को, उस अधिकार वाले प्रत्यय को छोड़ करके। अवगतम? तो अब इसमें सूत्र का तात्पर्य पूरा ये निकला कि भैया देखो, इस कृदंत प्रकरण में जिन प्रत्ययों का रूप असमान रूप होगा, ऐसे जो असमान रूप वाले प्रत्यय होंगे उसमें अपवाद शास्त्र के द्वारा उत्सर्ग शास्त्र का बाध विकल्प से होगा, अर्थात नित्य बाध नहीं होगा। तो नित्य बाध नहीं होगा तो अब क्या बनेगा? दोनों प्रत्यय होंगे। जैसे अब उदाहरण से समझ लो कि हमने आपको कहा कि सूत्र नबुल त्रिचौ है। अवगतम? अब ये जो नबुल त्रिचौ है ये एक सामान्य नियम है कि नबुल प्रत्यय हो और त्रिच प्रत्यय हो कर्ता से। तो नबुल और त्रिच प्रत्यय धातु से हम विधान कर रहे हैं, तो नबुल और त्रिच प्रत्यय धातु से जो प्रत्यय हो रहा है ये सामान्य प्रत्यय है। अब धातु से ही हमने विशेष नियम कर दिया कि देख भाई, नहीं नहीं, सभी धातु से नहीं त्रिच प्रत्यय और नबुल प्रत्यय होगा।
ईगुपधज्ञा प्री किरह क, माने ईगुपध धातु यदि हो, इक है उपधा में जिसके, ऐसे धातु हो, ज्ञा धातु हो, प्री धातु हो, क्री धातु हो, तो इससे क प्रत्यय होता है। अब यहाँ देखो भाई, नबुल त्रिचौ से सामान्य प्रत्यय, सामान्य नियम हो गया कि नबुल और त्रिच प्रत्यय हो, और विशेष धातु का नाम लेकर के कह दिया कि क प्रत्यय हो, इगुपद धातु से क प्रत्यय हो, ज्ञा धातु से क प्रत्यय हो, तो इसका मतलब ये क प्रत्यय क्या हो गया, अपवाद शास्त्र हो गया, विशेष शास्त्र हो गया। अब दोनों का स्वरूप क्या है, भिन्न है। क का अशेष बचता है, नबुल का अकशेष बचता है, त्रिच का त्रिशेष बचता है। तो नबुल त्रिच से भिन्न स्वरूप वाला प्रत्यय हो गया क प्रत्यय। और क प्रत्यय क्या था, अपवाद है। तो अब अपवाद जब है तो अपवाद के द्वारा सामान्य शास्त्र का नित्य बाध होना चाहिए। तो नित्य जब बाध होगा तो ऐसी स्थिति में ईगुपधज्ञा प्रीकिरह कह इस सूत्र से जहां क होगा वहां कभी भी त्रिच प्रत्यय या अक प्रत्यय नहीं होगा। अब जब त्रिच प्रत्यय अक प्रत्यय जब नहीं होगा तो मान लीजिए हमारा प्रयोग बनता है कि क्षिप धातु है, तो क्षिप धातु है तो क्षिप धातु में उपधा में एक है, अवगतम। तो अब इससे उपधा में एक है तो स्थिति में क्या बनेगा, क्षेपता भी प्रयोग बनता है और विक्षिपा भी प्रयोग बनता है। तो जब क प्रत्यय हो जाता है तो विक्षिपा भी बनता है और विक्षेपका भी बनता है और विक्षेपता भी बनता है। तो क प्रत्यय वाला भी रूप बन जाता है और त्रिच प्रत्यय वाला भी रूप बन जाता है। तो यदि ये सूत्र नहीं होता, वासरूपो अश्रियाम ये सूत्र नहीं होता, तो सामान्य नियम जो है कि अपवाद शास्त्र नित्य उत्सर्ग शास्त्र का नित्य बाध करता है, तो इससे नबुल त्रिचौ का हमेशा बाधक नित्य बाधक हो जाता क प्रत्यय। ईगु पदज्ञा प्रीक्रिय का सूत्र से होने वाला क प्रत्यय नियमित बाध कर देता, तो कभी भी वहां त्रिच प्रत्यय नहीं होता, तो विक्षेपता आदि प्रयोग नहीं बनता। अब ये सूत्र कह दिया कि नहीं नहीं, यदि स्वरूप प्रत्यय नहीं हो तो अपवाद शास्त्र विकल्प से उत्सर्ग का बाध करेगा, तो विकल्प से करेगा तो एक पक्ष में त्रिच भी हो जाएगा, नबुल भी हो जाएगा और एक पक्ष में क भी हो जाएगा। अवगतम।
अब ध्यान दो, अब हमने ये कह दिया कि ये नियम कहाँ लागू होगा, जहाँ अस्वरूप प्रत्यय होगा वहीं पर में। इसका मतलब समान रूप वाला प्रत्यय यदि कहीं रहेगा वहां पर में अपवाद शास्त्र नित्य ही बाध करेगा। अपवाद शास्त्र वहां विकल्प से नहीं बाध करेगा, ये ध्यान रखना, क्योंकि वो समान रूप वाला प्रत्यय है। तो जैसे हमने आपको कहा कि अण प्रत्यय जो है वो अण प्रत्यय का भी शेष बचेगा अ, क प्रत्यय का भी शेष क्या बचेगा अ, तो दोनों के स शेष अ बचा तो समान ही रूप बना। तो प्रत्यय का शेष यदि समान हो तो समान, और प्रत्यय का शेष यदि अलग अलग हो तो समझ जाना असमान, क्योंकि हम अनुबंध को लेकर के असमान नहीं मानते हैं। जब हम परिभाषेंदु शेखर पढ़ेंगे तो उसमें एक परिभाषा आती है, नानुबंध कृत मासारूप्यम। नानुबंध कृत मासारूप्यम माने अनुबंध को लेकर के प्रत्यय को असरूप नहीं माना जाता है। अनुबंध में यदि अलग, ये नहीं कह सकते कि क में तो क प्रत्यय है और अण में अप्रत्यय है, तो दोनों में अनुबंध है अलग अलग, इसीलिए ये दोनों प्रत्यय अलग प्रत्यय कहलाएंगे, ऐसा नहीं, क्योंकि अनुबंध कृतम सारूप्यम न भवति, अनुबंध को लेकर के असारूप्य नहीं माना जाता है। तो अनुबंध कृतम असारूप्यम असारूप्यम न भवति, अनुबंध को लेकर के असारूप्य यदि कहीं दिखाना चाहोगे तो वो असारूप्य नहीं होता है। इसीलिए अनुबंध के लोप होने के बाद जिसका समान रूप बचेगा वो हो गया समान रूप वाला प्रत्यय। तो अण प्रत्यय का भी शेष क्या बचता है अ, और क प्रत्यय का भी शेष क्या बचेगा अ, इसीलिए ये दोनों प्रत्यय क्या कहलाएंगे, समान रूप वाला प्रत्यय। और समान रूप वाला प्रत्यय यदि होगा तो वहां नित्य ही उत्सर्ग शास्त्र का बाद हो जाएगा। अवगतम, वहां पर में विकल्प की प्रवृत्ति नहीं होगी। समझ में आ रही बात? इसीलिए ध्यान दो कि हमने कहा कि भाई कर्मण्यन, कर्म, कर्म उपपद में रहने पर अण प्रत्यय होता है, तो यह जो कर्मण्यन जो है ये सूत्र क्या है, सामान्य नियम है। और एक सूत्र तुम आगे चल के पढ़ोगे, आतो अनुपसर्गे क, माने आदंत धातु से, उपसर्ग से रहित आदंत धातु से क्या है, क प्रत्यय होता है। तो अब ये क प्रत्यय जो है ये विशेष नियम है, अपवाद नियम है। तो इसका मतलब यह क प्रत्यय कभी भी अण प्रत्यय को नहीं होने देगा, कभी भी नहीं होगा। तो जहां क प्रत्यय होगा वहां अण प्रत्यय की कभी स्थिति ही नहीं बनेगी। बात समझ में आ रही बात किया नहीं? तो इसीलिए समान रूप वाला यदि प्रत्यय है तब तो ऐसी स्थिति में समान रूप हो जाने के कारण नित्य ही प्रयोग होना। इसीलिए जब हम बोलेंगे गाम ददाति इति गोदह, तो गाम ददाति इति गोदह में गो कर्म उपपद में है, दा धातु है, तो अब यहाँ पर में ध्यान देना उपसर्ग से भिन्न है, उपसर्ग से भिन्न है तो क्या प्रत्यय होगा? आदंत धातु होने से क प्रत्यय होगा, अण प्रत्यय कभी नहीं होगा। इसी तरह से कंबलम ददाति इति कंबल दा, कभी भी अण प्रत्यय नहीं होगा। तो इस तरह से जहाँ समान प्रत्यय होगा वहाँ तो नित्य बाध होगा, और जहाँ असमान प्रत्यय होगा वहाँ विकल्प से बाध होगा। तो इस प्रकरण में हम बहुत सारे अपवाद प्रत्यय पढ़ेंगे, तो कल से ये चर्चा मत करना कि भाई गुरुजी यहाँ तो ये इसका बाधक नियम है, ये विशेष नियम है, तो इसकी प्रवृत्ति क्यों हो गई? क्योंकि यदि समान रूप प्रत्यय नहीं होगा तो वह प्रत्यय विकल्प से होगा। और इस बात को बताने के लिए ये सूत्र पहले रखना पड़ा कि देख इस प्रकरण में असरूप वाला जो प्रत्यय होगा ऐसा अपवाद प्रत्यय सामान्य प्रत्यय का विकल्प से बाधक होगा। अवगतम? अब आपने क्या कहा कि वे स्त्री स्त्री अधिकारोक्तम बिना ये जो चीजें होगी ये स्त्री अधिकार में जो प्रत्यय है उस प्रत्यय में ये लागू नियम नहीं होगा, ध्यान में रखना। तो स्त्री के अधिकार में अर्थात स्त्रियाम तीन प्रत्यय करोगे, मैंने स्त्रीत्व के अर्थ में प्रत्यय, मैंने स्त्री निमित्तक जो प्रत्यय होगा। तो जैसे मान लो इस प्रकरण में हम पढ़ेंगे सूत्र स्त्रियाम इक्तिन, स्त्रीत्व अर्थ को इक्तिन प्रत्यय करेंगे, अर्थ में इक्तिन प्रत्यय होता है, श्रुति मति बुद्धि इत्यादि प्रयोग बनाएंगे। तो स्त्रियाम इक्तिन जो है ये स्त्रीत्व अर्थ का प्रत्यय है। तो स्त्रीत्व अर्थ में जो प्रत्यय होगा वो विशेष प्रत्यय नित्य बाध कर देगा उत्सर्ग का, इसीलिए वहां कभी भी उत्सर्ग शास्त्र की प्रवृत्ति नहीं होगी। इसीलिए ये कहेंगे कि भैया स्त्री स्त्री अधिकार में जो प्रत्यय है उस प्रत्यय को छोड़ करके ही जो अस्वरूप प्रत्यय होगा वह अस्वरूप प्रत्यय उत्सर्ग शास्त्र का विकल्प से बाधक होगा। अवगतम? इतनी बातें आवश्यक थी इस चीज़ को समझने के लिए, इसीलिए हमने कहा कि ताकि अब जो हम आगे प्रकरण में तव्यत, यत, ण्यत आदि पढ़ेंगे तो अब ध्यान दो कि हमने कहा कि जैसे ण्यत प्रत्यय है तो ण्यत प्रत्यय का भी शेष क्या बचेगा? य, और यत प्रत्यय का भी शेष क्या बचेगा? य। तो दोनों प्रत्यय का शेष य बचा, तो अब दोनों प्रत्यय सम कि नहीं हो गया, क्योंकि यत प्रत्यय का भी शेष य बचा बचता है और ण्यत प्रत्यय का भी शेष क्या बचता है? य। इसका मतलब अब हम विशेष नियम के द्वारा ये नहीं कहेंगे कि यहाँ पर मैं ण्यत प्रत्यय ही हो, क्योंकि अचो यत क्या है? सामान्य प्रत्यय, अजंत धातु से सब जगह यत प्रत्यय करेगा। लेकिन वहीं पर में विशेष नियम आएगा कि नहीं, री हलोर ण्यत, ऋकारांत और हलंत धातु से ण्यत प्रत्यय हो, तो ऐसी स्थिति में विशेष जो नियम होगा उससे नित्यबाध होना चाहिए, लेकिन नित्यबाध नहीं होगा।
तो दोनों रूप बनेंगे। तो हम भव्यम भी प्रयोग बना लेते हैं और भाव्यम भी बना लेते हैं। तो भव्य भूधातु से जब हम यत प्रत्यय कर देंगे अचोयत से, तो अजंत धातु से यत प्रत्यय होने पर भव्यम भी बनता है और ण्यत प्रत्यय होकर के भाव्यम भी बनता है, लभ्यम भी बनता है, अवश्य लाभ्यम भी प्रयोग बनता है। तो इसीलिए क्यों? क्योंकि ये दोनों प्रत्यय समान रूप वाले प्रत्यय हैं और वही अनुबंध लगने पर, अनुबंध के रहने पर तो दिखाई दे रहा है असमान, क्योंकि ण्यत का अलग अनुबंध है, यत का अलग अनुबंध है, लेकिन ण्यत और यत इन दोनों के अलग से हमारा अलग नहीं माना जाएगा, क्योंकि शेष जो बचेगा उसके स्वरूप में भिन्नता नहीं होनी चाहिए। तो ण्यत में भी प्रत्यय य है और यत में भी शेष क्या बचेगा य, तो दोनों समान प्रत्यय वाले होंगे। इसीलिए यहाँ समान प्रत्यय होने के कारण विकल्प से बाध जब होगा तो एक पक्ष में ण्यत भी हो जाएगा और एक पक्ष में यत प्रत्यय भी हो जाएगा। अवगतम? समझ में आ गई बात? अब ये एक छोटा सा प्रकरण समाप्त हुआ। स्वरूप, स्वरूप मैंने मैंने यही कहा ना कि जहाँ प्रत्यय के अनुबंध लोप होने पर एक जैसे रूप बचेंगे ऐसे सारे प्रत्यय स्वरूप प्रत्यय कहलाएंगे। जैसे अण का भी शेष क्या बचा अ, क प्रत्यय का भी शेष क्या बचेगा अ, तो ये दोनों प्रत्यय समान रूप वाले प्रत्यय होंगे। यत प्रत्यय का भी शेष क्या बचेगा य, और ण्यत का भी शेष क्या बचेगा य, तो इसीलिए ये दोनों प्रत्यय क्या होंगे स्वरूप वाले प्रत्यय, समान रूप वाले प्रत्यय। तो ये जो विकल्प से बाध करेगा समान रूप वाले प्रत्यय में ही, असमान रूप वाले प्रत्यय में वो सॉरी असमान रूप वाले प्रत्यय में ही करेगा विकल्प से, और समान रूप वाला जब जहाँ प्रत्यय होगा, बात समझ में आ रही बात की नहीं, तो वहां पर मैं क्या करेगा कि नित्य बाध करेगा। इसीलिए मैंने कहा कि हमने पूर्व में जो पढ़ा सूत्र क्या कह रहा, असरूप अपवाद प्रत्यय, समान रूप नहीं है जिसके ऐसे प्रत्यय। इसीलिए तब्यत प्रत्यय जहाँ होगा, जहाँ तृच प्रत्यय होगा और वहाँ यदि क प्रत्यय प्राप्त होगा तो दोनों प्रत्यय में असरूप प्रत्यय है, तो यहाँ विकल्प का बाद, विकल्प से समान का उस उत्सर्ग का बाद होगा। समझ में आ गई बात? तो इस तरह से अब इस प्रकरण में जब हम आगे पढ़ेंगे तो हमको केवल इतना ध्यान रखना है कि किस किस प्रत्यय का शेष रूप समान बचता है। तो जहाँ शेष समान बचेगा वहाँ तो नित्य बाध कर देगा, जहाँ अलग अलग रूप दिखाई देगा वहाँ विकल्प से उस शास्त्र की प्रवृत्ति हो जाएगी। अवगतम कर लेंगे? चलिए इसी तरह से अब ये कहता है सूत्र कि असरूपो अपवाद प्रत्ययश्च अस्मिन् धात्वाधिकारे, इस धातु के अधिकार में असरूपो अपवाद प्रत्यय, असरूप जो अपवाद प्रत्यय है अर्थात जिसके प्रत्यय के समान रूप न हो ऐसे जो अपवाद वाला प्रत्यय है, स उत्सर्गस्य बाध को वा, वह उत्सर्ग शास्त्र का विकल्प से बाध होगा स्त्री स्त्री अधिकारोक्तम बिना स्त्री के अधिकार से भिन्न प्रत्यय होने के पर। तो अब यह एक प्रसंग जब पूरा हो गया, तब आगे जो हमने अभी कहा था कि अब हमारा प्रसंग चलेगा कृत्य प्रत्यय का। तो कृत्य जो प्रत्यय है, विशेष संज्ञक प्रत्यय, उस संज्ञा का अधिकार प्रारंभ कर रहे हैं। तो कहते हैं अधिकारोयम नवुलः प्राक, ये अधिकार जो है ये णवुल प्रत्यय से पहले तक इसका अधिकार जाएगा। और अर्थ में बताने के लिए कह रहे हैं कि अब जो हम प्रत्यय करेंगे, णवुल त्रिचौ सूत्र से पहले तक जो भी प्रत्यय होगा उस प्रत्यय का नाम कृत्य प्रत्यय होगा। और कहता है कर्तरी कृत, कृत प्रत्यय कर्ता अर्थ में होगा, तो कृत प्रत्यय कर्तरी स्यात्, तो इति प्राप्ते। अब कृत्य प्रत्यय जो है ध्यान रखना, हमने क्या कहा कि कृदंत में ही विशेष संज्ञा होगी, तो विशेष संज्ञा होगी तो हमारा सूत्र है कर्तरी कृत, तो इस सूत्र से अब कर्ता अर्थ में ही कृत्य प्रत्यय होगा, कर्ता अर्थ में ही कृत्य प्रत्यय की प्राप्ति होगी। इसको रोकने के लिए कृत्य प्रत्यय कहाँ हो, किस विशेष अर्थ में हो, इसको बताने के लिए अगला सूत्र आता है तयोरेव कृत्यक्त खलर्था। अब इस सूत्र की चर्चा हम कल करेंगे, क्योंकि यहीं से अपना कृदंत प्रकर कृत्य प्रत्यय का मूल जो है वो प्रारंभ होगा कि कृत्य प्रत्यय किस अर्थ में होता है, धातु से कृत्य प्रत्यय जो होगा वो किस अर्थ में होगा, तो कौन कौन से प्रत्यय किस अर्थ विशेष में होता है उसको बताने के लिए ये प्रकरण चालू होगा। तयोरेव कृत्यक्त खलर्थाः। तयोरेव ये कहेगा कि ये देखो, ये कृत्य प्रत्यय जो अपन पढ़ेंगे वो केवल भाव अर्थ में और कर्म अर्थ में। अब भाव और कर्म अर्थ में क्या होगा, वाक्य कैसे बनाएंगे, क्या अंतर है, ये सब चर्चा आप कल करेंगे। तो इस प्रकरण को हमने आज प्रारंभ किया और ये प्रकरण चूंकि बहुत महत्वपूर्ण प्रकरण है और इसमें हमें अनुवाद देखने को मिलेगा। अनुवाद में हम कैसे कहाँ हम कर्ता से तृतीया विभक्ति करेंगे, कर्मवाच्य में वाक्य कैसे बनेगा, कर्तृवाच्य में क्या स्वरूप बनेगा, इस सब की भी जानकारी इसी प्रकरण में और विशेष रूप से कृत्य प्रत्यय के द्वारा ही हम प्रयोग करते हैं। इसीलिए सभी छात्रों को समझना चाहिए, अधिक से अधिक इसको विस्तार कीजिए ताकि और बच्चे कल से अपने नियमित समय पे आए, क्योंकि अभी तो प्रकरण प्रारंभ ही हुआ है। तो इस तरह से मुख्य विषय का प्रारंभ हम कल से करेंगे। अब अभी हमने आपको पूरी कृत्य प्रक्रिया का सारा सारांश समझा दिया ताकि आगे समझने में दिक्कत न हो। फिर अपन मिलेंगे पंद्रह बीस मिनट के बाद वाक्य पदियम के साथ।